नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मैं हूं आदेश पुरी। 2005 में नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री बनते हैं और बिहार में एक नया नैरेटिव बनाया जाता है कि सुशासन की सरकार, सामाजिक न्याय पर आधारित सरकार। और आपको बता दें कि किसी भी समाज के विकास में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है शिक्षा। और शिक्षा के बाद शिक्षा जो अभी हमारा सबसे महत्वपूर्ण एक अस्त्र इसलिए बना हुआ है क्योंकि शिक्षा के माध्यम से हमें नौकरी मिलती है। और सरकार ने यह दावा किया कि लालू राज में जो जो कथित रूप से एक जंगल राज का वो संज्ञा देते हैं कि भ्रष्टाचार था और सरकारी नौकरियों में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार किया जाता था, भाई भतीजावाद किया जाता था। लेकिन आपको बताएं हम कि पिछले पंद्रह सालों में भी परिस्थितियां ऐसी नहीं बदली है। नीतीश कुमार के भर्ती प्रक्रिया जो है उस पर हमेशा प्रश्न उठते रहे हैं। अगर हम बात करें पुलिस में होने वाले भर्तियों का, तो सबसे ज़्यादा विवादास्पद जो है वो पुलिस का भर्ती ही रहा है और ख़ासकर दरोगा का बहाली। रहमान सर जो कि फेमस गुरु हैं, दरोगा गुरु के नाम से उन्हें बिहार झारखंड में जाना जाता है, उनका साफ कहना है कि उन्नीस सौ नवासी से लेकर अभी तक वो दरोगा के परीक्षा को देख रहे हैं, ऐसा कोई भी मामला नहीं हुआ, कोई भी एग्जाम नहीं हुआ जिसको लेकर मामला कोर्ट में ना जाए और भ्रष्टाचार के आरोप ना लगे। अगर हम ये बात करें चौबीस सौ छियालीस दरोगा की भर्ती प्रक्रिया को लेकर, तो आपको मैं बता दूं कि ये ऐसा भर्ती प्रक्रिया है जिसके नोटिफिकेशन पर, पीटी पर, मेंस पर, फिजिकल पर, सभी पर केस हुआ है। सभी पर मामले जो हैं वो हाई कोर्ट में उस पर रिट दायर किया हुआ है। और जो छात्र जुड़े हुए हैं, जो शिक्षक हैं, जो दरोगा भर्ती प्रक्रिया पर नज़र बनाए हुए हैं, उनका कहना है कि रिजल्ट आने के बाद भी केस होगा। और ये केस जो है वर्षों चलते हैं, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक चलते हैं। कुछ मामलों में ही छात्रों के हित में फैसले आते हैं, ज़्यादातर मामलों में आयोग की ही जीत होती है। आप चौबीस सौ छियालीस दरोगा का केस देखिए, पीटी परीक्षा हुआ, चार बार सड़कों पर छात्र आए, धरना प्रदर्शन किए, लाठियां चली, गिरफ्तारियां हुई और इनका आरोप था कि प्रश्न पत्र एग्जाम शुरू होने से पहले वायरल हो चुके थे, मोबाइल पर आ चुके थे, और जिसका एविडेंस भी छात्र दावा करते हैं कि हमारे पास है, आयोग के पास जमा भी किए हैं, लेकिन आयोग ने ऐसी कोई भी इस पर संज्ञान लिया या नहीं लिया, इसके बारे में कोई सूचना आयोग के द्वारा नहीं दिया गया, नहीं ये स्पष्टीकरण दिया गया कि हमने इंटरनल इसकी जांच कराई, ऐसी बातें गलत है। जो भी अगर हुआ भी होगा तो ऐसी बातें जो हैं वो सामने नहीं आई। वही बताएं आपको, मेंस का रिजल्ट आया इस साल जनवरी में ही। मेंस के बाद भी छात्र हाई कोर्ट पहुंचे और उनका आरोप था कि मेरिट लिस्ट जारी किया जाए, कितने इंडेक्स थे वो जारी किए जाएं। सैकड़ों छात्र थे जो हमसे मिले, उनका कहना था कि हमने जो कट ऑफ है उससे ज़्यादा प्रश्न सही किए थे, बहुत ज़्यादा सही किए थे, बावजूद इसका मेरा रिजल्ट नहीं आया।
आरटीआई से जब प्रश्न पूछा जा रहा है तो कहा जाता है कि इसका जो जवाब है वो प्रक्रिया खत्म होने के बाद होगी। और इसी कारण मेंस के परीक्षा को लेकर भी छात्र कोर्ट में गए और 15 अप्रैल को इसको लेकर सुनो, 15 मार्च को इसको लेकर सुनवाई भी हुई। दूसरी सुनवाई 26 अप्रैल को होने वाली थी, लेकिन कोरोना के कारण उसे टाल दिया गया। आगे अब देखिए फिजिकल को लेकर, फिजिकल को लेकर जो केस हुआ, टाइगर जंप बैन कर दिया गया एकाएक, पहले से नोटिफिकेशन में नहीं था। तो इसको लेकर भी छात्र हाई कोर्ट में रिट दायर किए हैं और उनका कहना है कि हमने नोटिफिकेशन पर केस किया, नोटिफिकेशन को आधार बनाते हुए केस किया है कि आपने नोटिफिकेशन में ऐसा कोई भी जानकारी नहीं दिया था कि टाइगर जंप से ऊंची कूद करना मना है, और आप छात्रों को एकाएक जो फिजिकल टेस्ट हो रहा है उस समय आप मना करते हैं, जिसके कारण बहुत सारे छात्र जो हैं डिस्क्वालीफाई हो गए। तो फिजिकल को लेकर केस हुआ। उसके बाद बताएं मामला हम कि लगभग एक हज़ार बावन लड़का हम बोलते हैं, लेकिन आज जानकारी एक छात्र ने ही हमें फ़ोन करके बताया कि तेरह सौ कुछ छात्र हैं जो कि मेडिकल इश्यू के आधार पर जो अपने मूल तिथि के दिन फिजिकल का परीक्षा नहीं दे पाए थे, क्योंकि आयोग ने ही उनका एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया और 12 अप्रैल को री फिजिकल के लिए जो है वो डेट दे रखा था। लेकिन फिजिकल खत्म हुआ और कोई सूचना नहीं दी गई कि उनका फिर जो एग्जाम कैंसिल किया गया 12 तारीख को री फिजिकल, वो कब लिया जाएगा। छात्र आयोग दफ्तर में भी कई बार पहुंचे, कोई उनसे नहीं मिला, ना उनको कोई आश्वासन दिया, ना कोई सटीक जानकारी दिया। अंत में ये तीन सौ उनचास छात्र भी कोर्ट की शरण में जा चुके हैं। तो आप समझ लीजिए बिहार में जो दरोगा का बहाली है, मेरे जानते में सबसे बड़ा बहाली है चौबीस सौ छियालीस दरोगा का, और इसके हर एक स्टेप पर केस लदा हुआ है। नोटिफिकेशन को लेकर केस हुआ है टाइगर जंप के माम-, मामले में आधार बना के, पीटी को लेकर केस हुआ है, मेंस को लेकर केस हुआ है, और फिजिकल में जो सिलेक्ट कैंडिडेट हैं उनका फिजिकल नहीं लिया जा रहा उसको लेकर भी केस हुआ है। और आशंकाएं जो बता रही हैं, जो लोगों का कहना है कि रिजल्ट भी ऐसा आएगा कि उस पर भी केस होगा। तो सुशासन की सरकार में आप देख लीजिए कि भर्ती प्रक्रिया, जब तक भर्ती प्रक्रिया अगर पारदर्शी और साफ सुथरी नहीं होगी तब तक अच्छे अफसर या कर्मी नहीं आएंगे। कैसे राज्य में सुशासन की स्थापना हो सकती है? कैसे ज-, राज्य में जो है वो जीरो टॉलरेंस भ्रष्टाचार को लेकर बढ़ाया जा सकता है? सबसे बड़ा प्रश्न है। बिहार में लॉ एंड ऑर्डर सबसे बड़ा समस्या होता है। नीतीश कुमार भी जब आए या अभी तक वो लालू राज के शासन को कहते हैं जंगल राज, क्योंकि उस समय लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बहुत खराब थी, इनका ये कहना है। और इन्होंने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर हमारी यूएसपी है और ये पूरा लॉ एंड ऑर्डर चलाता है पुलिस विभाग। पुलिस विभाग में कौन? दरोगा, क्योंकि वो थाना चलाते हैं और थाने पर ही सबसे ज़्यादा जिम्मेवारी रहती है सुरक्षा की। ऐसे में अगर दरोगा भर्ती प्रक्रिया में ही प्रश्न उठेगा, उसको लेकर हर एक फेज पर केस होगा, तो एक विवाद और विवादास्पद ये भर्ती प्रक्रिया ही हो गई है। और इसके माध्यम से जो भर्ती होंगे, हम ये नहीं कर रहे हैं कि सारे फर्जी भर्ती होंगे, लेकिन जैसा ये अंदेशा दिखा रहा है, बहुत सारे लोग ऐसे भर्ती होंगे जो कि गलत तरीके से आगे बढ़े होंगे। हो सकता है कि आयोग भी जाने अनजाने में इसमें शामिल हो। तो फिर बिहार में जब सही पुलिस वाले नहीं आएंगे तो कैसे फिर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहेगा? और बिहार में कुछ दिनों से, कुछ सालों से जो लॉ एंड ऑर्डर गिरा हुआ है, इसके लिए भी लोग जो जिम्मेवार मानते हैं वो पुलिस प्रशासन में गैर जिम्मेदार जिम्मेदार लोगों के भर्ती हो जाने और उनके थानेदारी को ही लोग जिम्मेवार मानते हैं। ऐसा कहा जाता है कि थानेदार जो है अपराधी से ज़्यादा शराब की बोतलों के पीछे पड़े रहते हैं, कमीशन खाना चाहते हैं। और इसकी संलिप्तता जो है उस विधानसभा में भी स्वीकारी गई है। कितने पुलिस वालों को थानेदारी से मना किया गया है, बैन कर दिया गया है, कितने लोग सस्पेंड किए गए हैं। तो आखिर जब इतने केस होंगे इस पर, भर्ती प्रक्रिया पारदर्शी नहीं होगी, साफ सुथरी नहीं होगी, तो कैसे हम बिहार में सुशासन की कल्पना कर सकते हैं? कैसे हम ये सोच सकते हैं कि बिहार में फिर से ये लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन जो है वो बहुत अच्छा रहेगा? तो और आपको हम बताएं भर्ती प्रक्रिया के बारे में, इंटर स्तरीय परीक्षा पिछले सात सालों से चल रही है। ड्राइवर की परीक्षा जो थी वो छः सात सालों में वो भी क्लियर हुई। बीपीएससी चौंसठवीं तीन सालों से चल रही है। पैंसठवीं का भी वही हिसाब किताब है, अभी तक मेंस का रिजल्ट नहीं आया, डेढ़ साल हो गया उसका पीटी का एग्जाम हुए। फिर से आपको हम बताएं कि और भी जो एग्जाम है, चाहे वो बहुत सारे एग्जाम है जो कि शिक्षक भर्ती हम ले लें, चौरानवे हज़ार, वो भी दो ढाई सालों से चल रहा है। ये आश्चर्य की बात है कि देश में आईएएस आईपीएस जो कि सबसे बड़े पद हैं, कलेक्टर हैं, एसपी हैं, उनकी भर्ती प्रक्रिया एक साल में पूरी हो जाती है और ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्ती प्रक्रिया सात साल आठ आठ साल चलती है और इतने भ्रष्टाचार के मामले आते हैं, जबकि यूपीएससी में एक भी भ्रष्टाचार का मामला नहीं आता है, कभी कोई छात्र जो आरोप नहीं लगाता है। लेकिन यहाँ दरोगा है, सिपाही है, बीएसएससी के कर्मचारी हैं, उनके परीक्षा में हर एक फेज में केस होता है, धरना प्रदर्शन होता है, लाठियाँ चलती हैं, गिरफ्तारियाँ होती हैं। तो बिहार का जो दरोगा परीक्षा है 89 से लेकर अभी तक जितने भी परीक्षा हुए हैं, सारे परीक्षा हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक लगभग कोर्ट में पहुंचे ही पहुंचे हैं। और ये चौबीस सौ छियालीस जो है अभी तक का सबसे बड़ा परीक्षा है मेरे जानते में, हो सकता है इससे पहले ज़्यादा भर्ती हुआ हो। इस पर जो है हर एक पग पग पर मामला हाई कोर्ट पहुंचा है। नोटिफिकेशन से लेकर पीटी से लेकर मेंस से लेकर फिजिकल से लेकर सारे पर के एक रिट जो है वो हाई कोर्ट में दायर हुआ। और एक दो लड़के नहीं किए हैं, सैकड़ों लड़के इसके पिटिशनर बने हुए हैं। सबसे बड़ी बात देखिए, एक दो आदमी करे तो हम मान सकते हैं कि वो अपने जो है हित को लेकर चाहे एक दो चूक होता है, लेकिन सैकड़ों लोग जब पिटिशनर बने और हजारों लोग लाइन में लगे हुए हैं कि मेरे साथ अन्याय हुआ है, तब ये सोचने वाली बात है कि आखिर ये ऐसा कारण क्यों है? क्या आयोग दबाव में काम करते हैं या फिर उनका काम करने का तरीका गलत है? उनको जो है एक बार पूरी तरह से रिव्यू करने की ज़रूरत है अपनी व्यवस्था पर, अपने कार्य प्रणाली पर, क्योंकि इतना अविश्वास होना आप पर, आपकी निर्णय जो भर्ती प्रक्रिया है उस पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। क्योंकि धुआं तभी उठता है कहीं ना कहीं आग लगी रहती है। छात्र इतनी बड़ी संख्या में कोर्ट में पहुंच रहे हैं तो ज़रूर कहीं ना कहीं उनके साथ अन्याय हुआ ही है, हम उसको सिरे से खारिज नहीं कर सकते हैं। तो नीतीश बाबू, जब तक आप भर्ती सही नहीं करेंगे, पारदर्शी नहीं करेंगे, तब तक जो है वो बिहार जो है वहाँ पर सुशासन, यहाँ पर सुशासन की राज की स्थापना का सोचना जो है वो कोरी कल्पना है, थोथी कल्पना है, ऐसा नहीं हो सकता है। तो ऐसा हमारा वीडियो बनाने का ये मकसद नहीं है कि हमें किसी नीचे दिखाना है या फिर किसी को गलत साबित करना है, लेकिन ऐसी बातें आई कि दरोगा के हर एक फेज में केस हुआ है और दरोगा पर बहुत बड़ा जिम्मेवारी होता है। तो हमने भी सोचा कि इस पर वीडियो बनाना ज़रूरी है और इसको सामने रखना ज़रूरी है कि आखिर लॉ एंड ऑर्डर से जुड़ा हुआ इतना अहम जिम्मेदार पद के लिए जिस पर धांधली का आरोप लगाकर, अपारदर्शिता का आरोप लगाकर छात्र बड़ी संख्या में कोर्ट में जा रहे हैं हर एक फेज को लेकर, यह असाधारण बात नहीं है। तो इस पर रिव्यू और इस पर चिंता करने की भी ज़रूरत है। और मुझे आशा है, मैं आशावादी हूँ कि आशा है कि सरकार इस पर ज़रूर कुछ ध्यान देगी और इसमें सुधार जरूर करेगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल न्यूज़ पेयर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।